Hello everyone, this is Dr. Rajni Goyal. Welcome back to my class. आज की इस क्लास में हम डिस्कस करने जा रहे हैं force and friction, push और pull, various kinds of forces and their uses, advantage and harmful effects of friction, how to reduce friction. So first of all, what is force? अगर हम किसी भी ऑब्जेक्ट पे push कर, ऑब्जेक्ट को push कर रहे हैं या pull कर रहे हैं, उसको हम क्या बोलेंगे? force बोलेंगे। तो push क्या होता है? अगर हम किसी ऑब्जेक्ट को अपने आप से दूर कर रहे हैं, मूव अवे कर रहे हैं, तो दैट इज़ कॉल्ड push. और अगर किसी ऑब्जेक्ट को हम अपनी तरफ मूव करवा रहे हैं तो दैट इज़ कॉल्ड pull. तो force हमारे लिए क्यों ज़रूरी है? force के कारण ही हम किसी भी स्टेशनरी ऑब्जेक्ट को, किसी खड़े हुए ऑब्जेक्ट को मूव करवा सकते हैं एक जगह से दूसरी जगह। और force की ही हेल्प से हम किसी भी चलते हुए ऑब्जेक्ट की जो एक्टिविटी है, उसकी गति है, उसको फास्ट कर सकते हैं। force की हेल्प से ही हम किसी भी मूविंग ऑब्जेक्ट को रोक सकते हैं, स्टॉप कर सकते हैं। और force के कारण ही हम किसी भी मूविंग ऑब्जेक्ट की डायरेक्शन को चेंज कर सकते हैं और किसी भी ऑब्जेक्ट की शेप को हम चेंज कर सकते हैं। तो अब हम डिस्कस करेंगे वेरियस types of forces. वैसे तो बहुत ज़्यादा टाइप्स होती हैं फोर्सेस की, लेकिन यहाँ पे हम फोर टाइप्स डिस्कस करेंगे। First of all muscular, then second gravitational, magnetic and frictional force. अब हम इसके बाद इन चारों फोर्सेस को डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो first of all muscular force. तो muscular force क्या होती है? ये एक ऐसी force है, एक ऐसा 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 push और pull है जिसमें हम अपनी मसल्स की हेल्प लेते हैं। जैसे कि हमारे बॉडी पार्ट्स जो है मूवमेंट शो करते हैं, तो वो कैसे शो करेंगे? With the help of muscular force. अब एग्जाम्पल के तौर पे लगा लो, जैसे कि जो वर्कर्स होते हैं, लेबरर्स होते हैं, वो अपने शोल्डर पर हैवी बैगेज उठाते हैं, हैवी बैग्स उठा लेते हैं, ठीक है। तो ये सभी किसकी एग्जांपल्स है? muscular force, क्योंकि ये इस हैवी बर्डन को उठाने के लिए किसका यूज़ कर रहे हैं? अपने मसल्स का यूज़ कर रहे हैं। सेकेंड एग्जांपल लगा लो, जैसे कि कोई कार है, अब वो स्टॉप हो गई है, मूव नहीं कर रही, तो उसको स्टार्टअप करने के लिए हम उसको पीछे से धकेलते हैं, push करते हैं। तो ये किसकी एग्जाम्पल है? muscular force की, क्योंकि इसमें हम अपने मसल्स का यूज़ कर रहे हैं। और अगर हमने किसी प्लांट से फूल को तोड़ना है, प्लग करना है, तो ये भी किसकी एग्जाम्पल है? muscular force की। अब इसके बाद हम डिस्कस करेंगे gravitational force. तो gravitational force क्या है? ये एक ऐसी force है जिसके कारण कोई भी ऑब्जेक्ट अर्थ के सेंटर की तरफ अट्रैक्ट करता है। तो जैसे कि इस एग्जाम्पल में हम इस, अ, में देख रहे हैं कि जैसे कि एक ट्री से एप्पल नीचे ग-, गिर रहा है, तो ये कहाँ गिर रहा है? नीचे गिर रहा है। ये किसके कारण है? gravitational force के कारण है। gravitational force के कारण ही स-, कोई भी थिंग है जो हमेशा किसकी तरफ अट्रैक्ट करेगी, किसकी तरफ मूव करेगी? ग्राउंड की तरफ। अगर सपोज हम किसी बॉल को ऊपर की तरफ भी फेंकें तो वो वापस कहाँ पे आएगी? नीचे की तरफ ही मूव करेगी, just because of gravitational force. जो हमारी अर्थ है उसको, उसकी ग्रेविटी को हम डिनोट करते हैं with the small letter G. तो इसको हम मेजर कैसे करते हैं? इसके यूनिट्स हैं मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ये इसके यूनिट्स हैं। Now we will discuss magnetic force. तो magnetic force क्या है? magnetic force एक ऐसी force है जिसके कारण जो आयरन की बनी हुई चीज़ें हैं, आयरन ऑब्जेक्ट्स हैं, वो एक मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट हो जाते हैं। इसको हम क्या कहेंगे? Magnetic force. ये क्यों होता है? क्योंकि मैग्नेट्स जो है वो एक फील्ड प्रोड्यूस करते हैं, that field is called magnetic field. उसी के कारण जो जितनी भी आयरन की बनी हुई चीज़ें हैं वो किसकी तरफ अट्रैक्ट हो जाएँगी? आयरन, अ, मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट हो जाएँगी, जितनी भी आयरन की बनी हुई चीज़ें हैं। तो एक जो मैग्नेट है उसके टू पोल्स होते हैं। कौन-कौन से टू पोल्स होते हैं? जैसे कि एक हम, अ, नॉर्थ पोल होता है हमारा, एक साउथ पोल होता है। अगर सपोज हम एक और ऑब्जेक्ट, एक और मैग्नेट ले लें, उसका भी सेम है नॉर्थ पोल और साउथ पोल। अगर सपोज अब, अब हम ना-, नॉर्थ पोल को, मैग्नेट के नॉर्थ पोल को दूसरे मैग्नेट के नॉर्थ पोल के पास लेके आए तो सेम पोल हो गए। तो सेम पोल जो है, लाइक पोल्स हैं, वो क्या करेंगे? एक दूसरे को रिपेल करेंगे। लेकिन अगर नॉर्थ पोल को हम दूसरे मैग्नेट के साउथ पोल के पास लेके आए तो वो क्या करेंगे? अट्रैक्ट करेंगे, क्योंकि वो अनलाइक पोल्स हैं और अनलाइक पोल्स क्या करते हैं? हमेशा अट्रैक्ट करते हैं। तो now we will discuss frictional force. तो frictional force क्या है? ये एक ऐसी force है जो दो ऑब्जेक्ट्स के, टू डिफरेंट ऑब्जेक्टिव्स के, ऑब्जेक्ट्स के बिटवीन होती है। तो ये, अ, जो, अ, frictional force है ये हमेशा कहाँ पे लगती है? जब जो ऑब्जेक्ट्स हैं मूव कर रहे हैं। ये कभी भी स्टेशनरी, मतलब जो एक जगह पे खड़े हुए ऑब्जेक्ट्स हैं उनके बीच में ये force कभी नहीं लगती। तो frictional force के कारण ही जितने भी मूविंग ऑब्जेक्ट्स हैं, ठीक है, वो मूव कर रहे हैं, दैट मीन्स हम उसको स्टॉप कर सकते हैं या फिर हम उसकी जो, अ, मूवमेंट है उसको क्या कर सकते हैं, स्लो डाउन कर सकते हैं। सपोज अब जैसे कि हम अपने हैंड्स को दोनों को जैसे रब करते हैं, तो जब हम अपने हैंड्स को रब करते हैं तो उसके बाद जो हमारे हैंड्स हैं वो क्या हो जाते हैं, वार्म हो जाते हैं, गर्म हो जाते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि जो रबिंग है, रबिंग के कारण, friction के कारण उनमें क्या होगी, हीट प्रोड्यूस होगी। जब हीट प्रोड्यूस हो जाएगी ड्यू टू friction, उसके कारण क्या होगा, जो हमारे हैंड्स हैं वो क्या हो जाएँगे, वार्म अप हो जाएँगे, वार्म हो जाएँगे, ठीक है। अब दूसरी एग्जांपल हम करते हैं, जैसे सपोज हमने एक मैच बॉक्स ले लिया, तो मैच बॉक्स जब हमने ले लिया तो अगर हम जब मैच बॉक्स उस पर मूव करवा रहे हैं तो उस मूवमेंट के कारण वो क्या पड़ेगी, वो जल पड़ेगी, मतलब जो मैच स्टिक है वो जल पड़ेगी। क्यों जल पड़ेगी? क्योंकि जो मैच स्टिक है वो मैच बॉक्स के रफ सरफेस पे मूव कर रही है और जिसके कारण वो दोनों चीज़ें क्या होगी, एक दूसरे से स्टिक हो गई, जिसके कारण हीट प्रोड्यूस होगी और वो जो मैच स्टिक है वो क्या करेगी, बर्न कर जाएगी। ये सभी कुछ किसके कारण हो रहा है, जस्ट बिकॉज ऑफ friction के कारण हो रहा है। तो जो friction है, frictional force है, वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा, हमारी डेली एक्टिविटीज़ में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि friction के कारण ही हम क्या कर सकते हैं, पेपर पे लिख सकते हैं। क्यों लिख सकते हैं? क्योंकि अब पेन और पेपर में क्या है, friction प्रोड्यूस हो गया और इसी की हेल्प से ही हम क्या कर सकते हैं, इरेज कर सकते हैं। किसको इरेज कर सकते हैं? पेंसिल मार्क्स को। जब हम पेपर पे लिखते हैं ना तो पेपर के जो पेंसिल के मार्क्स बन गए हैं ना, उस उससे को हम इरेज कर सकते हैं with the help of eraser. क्यों? क्योंकि इरेजर और पेपर में क्या हो गया, friction प्रोड्यूस हो गया। तो friction के कारण ही हम एक जगह से दूसरी जगह क्या कर सकते हैं, वॉक कर सकते हैं, मूवमेंट शो कर सकते हैं। क्योंकि जो हमारे फुट हैं, ठीक है, जो हमारा फुट है और अर्थ है, दोनों में क्या प्रोड्यूस हो गया, जो ग्राउंड है दोनों में क्या प्रोड्यूस हो गया, friction प्रोड्यूस हो गया। और friction के कारण ही जो हमारे व्हीकल्स के टायर हैं, ठीक है, वो रोड पे मूवमेंट शो करते हैं। This is all just because of friction. इसके बिना हम और भी एग्जांपल्स कर सकते हैं, जैसे हम सपोज ब्रेक लगाते हैं, हमारे बाईसाइकिल के ब्रेक्स लगा रहे हैं, तो रबर ब्रेक पैड होते हैं ना जो, वो किसके कांटेक्ट में आ जाते हैं, ये मेटल सरफेस जो है हमारा व्हील का, उसके कांटेक्ट में आ जाते हैं, जिसके कारण जो हमारा बाईसाइकिल है वो स्टॉप हो जाता है। और friction के कारण ही हम क्या कर सकते हैं, किसी भी ऑब्जेक्ट की डायरेक्शन को चेंज कर सकते हैं। जैसे कि अगर हम एग्जाम्पल के तौर पे करें, जैसे जो बॉल है, ठीक है, और बैट है, बॉल और बैट जो है हमारे, वो जो बैट है वो बॉल की जो डायरेक्शन है उसको चेंज कर सकता है, क्योंकि दोनों में friction प्रोड्यूस हो गया। Similarly in case of shuttlecock and badminton racket, तो बैडमिंटन रॉकेट क्या करेगा, जो हमारी शटल कॉक है उसकी डायरेक्शन को चेंज कर सकता है। क्यों क्यों चेंज कर सकता है? क्योंकि दोनों में friction प्रोड्यूस हो गया। अब इससे ये तो हमें पता चल गया कि friction हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, हमारी डेली लाइफ एक्टिविटीज़ में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इसी के साथ साथ हम डिस्कस करेंगे कि ये हार्मफुल भी है। तो हार्मफुल कैसे है? सपोज अगर हमने हैवी लोड जो है उसको स्लाइड करवाना है, एक जगह से दूसरी जगह मूव करवाना है, तो friction के कारण ये बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है।
friction के कारण अब हमें ये भी पता चल गया कि हीट प्रोड्यूस होती है, ठीक है। तो जो मशीन्स है, अगर मशीन्स में ये हीट प्रोड्यूस हो जाएगी तो ये हमारे लिए हार्मफुल है। क्यों हार्मफुल है? क्योंकि ये मशीन के जो पार्ट्स हैं उसको क्या कर सकते हैं, डैमेज कर सकते हैं। अब हम ये भी हमें पता चल गया कि हम friction के कारण क्या कर सकते हैं, मूव कर सकते हैं एक जगह से दूसरी जगह, क्योंकि जो हमारे शूज़ हैं या हमारे फीट हैं और ग्राउंड दोनों में क्या हो गया, friction प्रोड्यूस हो गया। लेकिन इसका हार्मफुल इफेक्ट क्या है कि friction के कारण ही जो हमारे शूज़ के सोल हैं वो क्या कर सकते हैं, फट सकते हैं, घिस सकते हैं। सिमिलरली क्या होगा, जो हमारे टायर्स हैं व्हीकल के, ठीक है, उस उनमें भी क्या हो सकते हैं, वो भी घिस सकते हैं, ठीक है, उसमें डैमेज, उसको डैमेज हो सकता है, वो ख़राब हो सकते हैं। सिमिलरली क्या होगा, जैसे मशीन्स है, मशीन्स में भी हीट प्रोड्यूस होती है, तो जो हीट प्रोड्यूस होगी वो मैंने आपसे आपके साथ पहले डिस्कस कर लिया कि जो हीट प्रोड्यूस होती है, ठीक है, वो बॉडी उसके मशीन के पार्ट्स को मतलब गर्म कर रहा है, लेकिन साथ में क्या है, उससे क्या होगा, एनर्जी लॉस भी होगा, जिससे क्या होगा, ये, ये हमारे लिए ये मतलब जो हार्मफुल इफेक्ट जो है वो प्रोड्यूस कर सकता है। और अगर हम जीन्स की बात करें तो जीन्स में क्या है, जीन्स और हमारे नीज़ है, अब हम मूव कर रहे हैं एक जगह से दूसरी जगह मूव कर रहे हैं, तो जिसके कारण हमारी जो जीन्स है वो वहाँ से घिस सकती है, फट सकती है, क्योंकि उन दोनों में क्या हो रहा है, रगड़ हो रही है, और यहाँ पे रगड़ हो गई, दैट मीन्स friction हो गया, तो friction के कारण वो वहाँ से घिस सकती है, फट सकती है। तो अब हमने डिस्कस कर लिया कि friction के हार्मफुल इफेक्ट्स भी हैं, तो लेकिन अब हम डिस्कस करेंगे कि हम उसको कम कैसे कर सकते हैं, क्योंकि ये हमें पता है कि जो friction है वो ज़्यादा कहाँ पे होगा, रफ सरफेस पे होगा, स्मूथ सरफेस पे ये कम होता है। तो इसीलिए अगर हम सरफेस को ही स्मूथ बना दें तो friction कम होगा। लेकिन हम अब सरफेस है, सरफेस को स्मूथ कैसे बना सकते हैं, यहाँ पे हम उसके लिए तीन मेथड डिस्कस करेंगे। सबसे पहले डिस्कस करेंगे lubrication method, दैट मीन्स हम उसको ऑयल दे सकते हैं, polishing method and adding powder. तो पॉलिशिंग और लुब्रिकेशन एंड adding powder यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। lubrication method क्या होता है कि जैसे हम ऑयल दे दें, जैसे हमारे हम मशीन्स पे काम करते हैं, तो अगर हम मशीन में इंजन भी है, ठीक है, अगर हम इंजन और इंजन के पार्ट्स को ऑयल दे दें तो उससे क्या होगा, उसका सरफेस जो है वो स्मूथ हो जाएगा, तो ड्राइविंग जो है वो हम इजीली कर सकते हैं, क्योंकि इससे क्या होगा, जो friction है लुब्रिकेशन से जो friction है वो क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा, कम हो जाएगा। सेकेंड मेथड है पॉलिशिंग। तो पॉलिशिंग से हम क्या कर सकते हैं, सरफेस को स्मूथ बना सकते हैं। जैसे कि हम आयर, जैसे कि हम क्या कर रहे हैं, वेट क्लोथ से, मतलब जो हमारा सरफेस है, फ्लोर है हमारा, हम वेट क्लोथ से उसको क्या कर देते हैं, क्लीन कर देते हैं, मोपिंग कर देते हैं उसकी, तो हमें चलने में प्रॉब्लम आती है। हमें चलने में प्रॉब्लम क्यों आ रही है यहाँ पे, क्योंकि उसका जो friction है वो क्या हो गया, रिड्यूस हो गया, कम हो गया। इस, इसी के साथ ही साथ हम कैरम गेम्स जो होती है, ठीक है, तो उसके बारे में डिस्कस करेंगे। अब हम क्या करते हैं, उसके ऊपर पाउडर लगा देते हैं। तो हम पाउडर जो उसके ऊपर स्प्रिंकल कर रहे हैं, हम क्यों कर रहे हैं, ताकि जो उसका सरफेस है वो क्या हो सके, स्मूथ हो सके। क्योंकि अब स्मूथ सरफेस हो गया तो जिसके, जिसके कारण क्या होगा, जो स्ट्रिकर है हमारे कॉइन्स है मतलब वो मूव स्मूथली मूव कर सकते हैं। जब हम गेम खेलते हैं ना तो वो स्मूथली मूव करेंगे। अब स्मूथली मूव क्यों कर सकते हैं, क्योंकि जो उसका friction है वो कम हो गया। Thank you very much. I hope you will like this video. If you like this video, please press like button, subscribe our channel and visit our channel for more videos. Thank you very much.